हमारे घर की किचन आउस्धिय गुणों से भरपूर मसालों से भरी राती है उन्हीं मसालों में से एक है जीरा जीरा आमतार पर पाउडर और बीच के रूप में इस्तेमाल होता है लेकिन क्या आप जानते हैं कि जीरा आपके स्वास्त के लिए कितना गुणकारी है ये कई पाल कर पानी के साथ पिया जाए तो वजन घटाने में मदद मिलती है इसके साथ ही पेट संबंदी बीमारियों से भी छुटकारा मिलता है लोकल एटीन से बाचीत में होम्योपैथी डॉक्टर पंकच पैनूली कहते हैं कि जीरा हमारी भारतिय रसोई में पाए जाने वाला को दूर करता है कॉलेस्टरॉल को कंट्रोल करता है वजन घटाने में भी जीरा लाब धायक है और डायवर्टीज को भी कंट्रोल करता है यह बहुत अच्छा काम करता है डाइजिस्टिव सिस्टम में जैसे आपने देखा भी होगा कि बहुत बार एसड़ेटी होती है या फिर कुछ होता है, तो फिर जीरे का बुरा बना के उसको मुंपे रखा जाता है, गुरूने पानी से लिया जाता है, तो एक तो ये भूती आसान, ग्रोज मर्रा के जिन्दगी में दिखता है, हमारे बीच में, क्योंकि जीरे में फाइबर होता है, फाइबर जाके उस acid को neutralize करता है जिसकी वज़े से वो जो acidity है वो खतम हो जाती है उसके बाद क्या होता है कि cholesterol को ये कैसे कम करता है क्योंकि इसमें antioxidant होते हैं antioxidant होने की वज़े से जो LDL है जो आपका bad cholesterol है उसको decline करता है और HDL को जो अच्छा cholesterol होता है उसको उठाता है मदुबे में भी ये काम आता है diabetes में क्या होता है diabetes glycemic anti glycemic properties इसके अंदर होते हैं और anti glycemic property होने में फिर ये जो है diabetes को भी control करता है वजन गटाने में तो बहुत सारे लोगों को आपने दिखा होगा कि जो इसको रात को भीगो के रख देते हैं सुबह जीरे का पानी चान के पी लेते हैं या फिर जीरे का भूना हुआ जीरा गुनगुने पानी के glass के साथ मिला के दो glass ये एक glass ऐसे लेते हैं क्योंकि इसमें fiber होता है और fiber के अलावा इसमें और भी micronutrients होते हैं जिनकी वज़े से weight lose होता है और metabolism basically increase होता है इससे weight कम होने के बज़े मेटाबोलिसम अच्छे से increase होता है जिसकी वज़े से हमारा weight lose हो जाता है इसका अलावा है इसमें swelling में ये बहुत अच्छा काम करता ह swelling में आपने कई बार देखा होगा कि जैसे सरसों के तेल के साथ जीरे को उभाल देते हैं और वो तेल और उस जीरे को फिर लगाते हैं तो इसमें anti-inflammatory properties होती है जैसे जहाँ पे सूजन है सूजन को basically सूजन जो आती है वो inflammation के बेस पे आते हैं और inflammation के चार sign होते है रोमर कॉ swelling heat pain ये चार properties inflammation के होती है और जहाँ पे फिर इसका paste लगा के उसको कपड़े से बान देते हैं तो वहाँ पे भी ये जीरा जो है काम आता है और जीरा खाने में तो हमारे आलू के चाई गुटके हों या किसी में भी हों तो उसमें ये सारी चीज़ें पढ़ती है और भारती ह किचन में ये रोज मर्रा में काम आने वाली चीज़ है अब इसको खाते कैसे हैं क्या तो इसको आप किसी फूट के अंदर मिला देते हैं जैसे आलू के गुटके हो गए ये हो गए या फिर चाई में पढ़ता है बहुत सारी जगा इंडिया के बहुत सारी कोनों में जहां चाई में जीरा डाल देते हैं या मसाला चाई जो बनती है उसके अंदर जीरा होता है और इसके अलावा क्या है कि या तो इसे गुनगुने पानी में पाउडर फॉर्म में गुनगुने पानी के साथ मिला के प्यो या फिर जीरे को जो है रात को शोक कर दो एक ग्लास पानी में एक चम्मच और सुबह उसे चानके पी लो तो जीरे के basically क्या है कि जीरे के कोई ज़्यादा side effects होते नहीं है और ये हमारा metabolism को increase करता है तो indirectly हमारी पूरी body को detox करता है तो ये इसके benefits है